नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभात कुमार और मैं स्वागत करता हूं एक और Bank Nifty की expiry वीडियो में। आज की वीडियो में मैं आपको expiry का that means twenty seventh of July का बेस्ट एवर prediction देने वाला हूं Bank Nifty और Nifty का। अच्छा, अगर मैं कल वाली वीडियो की परफॉर्मेंस की बात करूं, जबरदस्त रहा मार्केट, दोनों साइड गया। आज मैंने आपको दो स्टेटमेंट दिए थे, एक तो अगर Bank Nifty गैप अप खुल जाए, फास्ट ऊपर जाए पैंतालीस नौ सौ पचास के आसपास, तो शॉर्ट करके चलना है। वहां से Bank Nifty ने सौ पॉइंट दिया नीचे साइड। मैंने एक शब्द और बोला था, एक स्टेटमेंट मैंने और बोला था, रिमेंबर, कि यदि Bank Nifty पैंतालीस हजार नौ सौ पचास के ऊपर सस्टेन करता है तो फिर ऊपर जाएगा छियालीस हजार अस्सी तक के टारगेट के लिए। बिल्कुल सटीक हुआ, ठीक है। बस ये सब आप लोगों की वजह से हो पा रहा है। देखो आप लोग इतना प्यार आशीर्वाद दे रहे हो तो मेरी analysis बढ़िया बढ़िया जा रही है। तो बस इसी प्रकार से प्यार आशीर्वाद बनाए रखिए। अच्छा, आज की वीडियो में जैकपॉट एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार option trade, jackpot option trade मैंने बताए हैं जो कि कल शानदार आपको जैकपॉट रिटर्न देने वाले हैं Bank Nifty में। तो जबरदस्त होने वाली है वीडियो और कल एक बड़ा भयंकर ब्लास्ट आने वाला है Bank Nifty में, तो भैया रेडी हो जाओ। इसी के साथ दो स्टॉक जानेंगे जो कि कल अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं। बस एक रिक्वेस्ट है, आप लोग बस लाइक करो वीडियो को और कमेंट करो। आज, आज का लाइक एम रखते हैं कितना, 9000 प्लस, कमेंट एम रखते हैं 900 प्लस। आशा करता हूं पीटीएस फैमिली आप लोग कंप्लीट जरूर करेंगे, राइट। तो चलो शुरू करते हैं आज के स्पेशल वीडियो को। और मैं कल यूट्यूब पे लाइव आऊंगा लर्न विद पीटीएस पे, जरूर ज्वाइन करिएगा मॉर्निंग में 10 बजे। धन्यवाद। सो गाइस देखो कल हमारा Bank Nifty का मंथली expiry है, राइट। आप सुनिए, तो कुछ चीजें हैं मैं बता दूं कल के लिए। पहली बात तो जो यूएस का फ्यूचर्स है, राइट, वो लगभग फ्लैट टू नेगेटिव है। क्या है? नेगेटिव है। दूसरा क्या है पता है, अभी Bank Nifty बिल्कुल मेक और ब्रेक लेवल पे खड़ा है, करेक्ट है, ये चीज ध्यान रखिए। ये दो आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रख के चलना है। अब चलिए देखते हैं क्या बोल रहा है चार्ट। सो देखो, पहली बात, Bank Nifty जो है हमारा, जो डाउन ट्रेंड का जो रेजिस्टेंस था ना पहले, उस रेजिस्टेंस के ऊपर आज क्लोज होके गया है, राइट, और अभी खड़ा है बिल्कुल मेक और ब्रेक लेवल पे, जैसा मैंने आपको बताया। तो कल चूंकि expiry है, मार्केट दोनों साइड जाएगा। आज भी क्या हुआ, मैंने आज भी आपको, मैंने आज के लिए बताया था मार्केट दोनों साइड जाएगा, नीचे भी ऊपर भी, ठीक है, सही, बिल्कुल सेम हुआ। तो कल फ्रेश बाय समझते हैं, पहले फ्रेश बाय कब करेंगे, फ्रेश सेल कैसे करेंगे, तो पहले फ्रेश बाय समझाता हूं। देखो पहली बात तो एक चीज आपको समझ में आ रही होगी कि भाई ये डाउन ट्रेंड का उसने ब्रेकआउट दे दिया है। ब्रेकआउट देने के बाद एक कंसोलिडेशन फेज में आ चुका है, एक बॉक्स पैटर्न बना चुका है। अब इस बॉक्स पैटर्न के ऊपर ही हम लोग बाय करके चलने वाले हैं। बॉक्स पैटर्न है 46,100 का, टारगेट होगा 46,180, यानी ये रेजिस्टेंस हमारा पहला टारगेट होगा। सेकंड रेजिस्टेंस ये वाला हमारा, यानी 46,000 टू हंड्रेड एट्टी, ये हमारा दूसरा टारगेट होगा। एंड लास्ट टारगेट होगा हमारा ये वाला, देख पा रहे हो 370 का, ऑलमोस्ट 370 ये वाला, राइट, यानी 46,370, ये तीन टारगेट। करेक्ट है, इतना क्लियर है? ऐसे फ्रेश बाय करके चलना है। और ध्यान रखो अगर Bank Nifty के ऊपर जाना तो इसी लेवल को तोड़ के ऊपर जाएगा, क्योंकि आज काफी ज्यादा कंसंट्रेशन हो चुका है। आज देखो मार्केट बहुत ही, मतलब आप कह लो रेंज बाउंड था, चौपी था, प्रीमियम उतने नहीं बढ़ रहे थे, बढ़ रहे थे। अब इस केस में आप लोग 45,900 का आप लोग सी लेंगे, ठीक है, जुलाई मंथ वाली expiry होगी। ये आपको लेना है 220 से 210 के आसपास। देखो कल अब प्रीमियम कहां पे खुलेगा मेरे को लिटरली कोई आइडिया नहीं है, एक अनुमान दे रहा हूं आपको। एसएल लगाना आप लोगों को 190 का, टारगेट होगा 260, 290, 320 एंड 360। <laughs> करेक्ट है, तो ये तो हो गया भैया फ्रेश बाय का। अब सुनो, आपको एक चीज दिख रहा है, क्या दिख रहा है बता दूं मैं एक चीज आपको, इंपॉर्टेंट सपोर्ट, हायर लोस, ये लो ऊपर है, ये लो ऊपर है, और अप ट्रेंड लाइन देखो, अप ट्रेंड लाइन सपोर्ट लेता ऊपर जाता, सपोर्ट लेता ऊपर जाता, सपोर्ट लेता ऊपर जाता, ठीक है। और ये भी देखो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, सपोर्ट लेके ऊपर गया, सपोर्ट लेके ऊपर गया। तो अगर कल से, कल के सेशन में अगर गैप डाउन खुल जाता है और अगर फॉल तुरंत दिखाता है, फास्ट फॉल दिखाता है, कहां इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा 45,950 और 45,900। अगर यहां कहीं आसपास आता है, बुलिश हैमर बनाता है, हाई तोड़ता है बुलिश हैमर का, we can go for buy. Traders first target क्या होगा उस केस में 46,050 and second target for 46,120। Correct है। यहां पे एक काम करेंगे, यहां पे आप लोग वेल uh, 45,700 का आप लोग सी लेंगे। अब ये सीएमपी पे लेना है आप लोगों को। देखो जिस टाइम पे जब नीचे आएगा उस टाइम पे जो भी उसका सीएमपी चल रहा होगा, जब देखो जब बुलिश हैमर तोड़ेगा, जिस जो भी उसका उस टाइम पे सीएमपी चल रहा होगा, करंट मार्केट प्राइस चल रहा होगा, उस टाइम पे इसको ले लीजिएगा। तो भैया ये है हमारा बाइंग करने का तरीका, ध्यान रखिएगा। हाँ, परंतु बाय तभी करके चलना जब यहाँ पे बुलिश हैमर बनता है, लगातार रेड कैंडल बनेगी तो don't try to think for buy, ठीक है। हम छियालीस हजार नौ सौ, सॉरी हम माफी चाहूंगा, हम पैंतालीस हजार नौ सौ के ऊपर ही हम बाय करेंगे, ध्यान रख के चलना Bank Nifty को, राइट, इसके नीचे नहीं। <laughs> चलिए जी, बाइंग तो मैं आपको समझा चुका हूं, समझते हैं अब सेलिंग कैसे होगी। अच्छा let me tell you one thing, अगर आपको प्रीमियम Bank Nifty Nifty के ट्रेड्स लेने हैं, आप लोग सिंपली एक काम कर सकते हैं, हमारे लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन करना होगा, such as Angel Broking, Alice Blue, दोनों में से किसी एक में अकाउंट ओपन कराइए, फंड ऐड करिए, ट्रेड स्टार्ट करिए और दिए गए नंबर पर स्क्रीनशॉट सेंड कर दीजिए, देन हम आप, देन हम आपको ऐड कर लेंगे हमारे प्रीमियम ग्रुप में। आज भी हमारा दिन बहुत ही बढ़िया रहा, जरा स्क्रीनशॉट देखिए, ठीक है, आप लोग स्क्रीन के सामने दिख रहे होंगे, राइट। अब सुनो सेलिंग कैसे होगा। देखो एक तो पहली बात, सेलिंग अगर फास्ट ऊपर जाता है, राइट, गैप अप दिखाता है, बाउंस देता है, समझते हैं आर वन रेजिस्टेंस वन क्या होगा। रेजिस्टेंस वन हमारा होगा 46,180, यानी ये वाला रेजिस्टेंस, लास्ट लास्ट हमारा रेजिस्टेंस ये वाला, यानी 46,270। तो भाई लोग ये तीन, ये दो रेजिस्टेंस है, इन दो रेजिस्टेंस के आसपास अगर Bank Nifty खुलता है हम वहां पे शॉर्ट करके चलेंगे। मान लीजिए 46,180 के आसपास आपने शॉर्ट सेल किया तो टारगेट होगा 46,070 20, सेकंड टारगेट 46,000, लास्ट टारगेट 45,900। ये तीन टारगेट है, ठीक है। यहाँ पे कौन सा पुट ऑप्शन लेना होगा ये बताऊंगा वीडियो के एंड में, तो प्लीज देखते रहिएगा, वॉच आउट करते रहिएगा। और ट्रेडर्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, ठीक है। और जो नए हैं प्लीज सब्सक्राइब भी करिएगा चैनल को, करेक्ट है। तो ये तो हो गया गैप अप में ऐसे करके चलना है। देखो ध्यान रखो, अगर छोटा मोटा गैप अप खुलेगा तो अवॉइड करके चलना है। जो रेजिस्टेंस मैंने बताया इस रेजिस्टेंस के आसपास खुलता है और बेयरिश बनाता है तो ही हमको शॉर्ट करके चलना है। और पता क्या हो सकता है, मैं बता रहा हूं। मान लो गैप अप खुल गया और यहाँ फॉर्म, यहाँ पे एक कंसोलिडेशन फॉर्म कर दिया, कंसोलिडेशन फॉर्म किया, फॉर्म किया और उस कंसोलिडेशन का लो तोड़ा, तो ही हमको शॉर्ट करके चलना है। आपको ध्यान होगा मैंने आज के लिए क्या बोला था, रिमेंबर। पहली बात दोरा प्लीज मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ मैंने क्या बोला था। यदि Bank Nifty 45,950 के आसपास आता है तो शॉर्ट करके चलना है, अगर गैप अप वगैरह खुलता है तो। आज क्या हुआ, लगभग वहां पे गैप अप खुला था, जिसने मेरी बात सुनकर शॉर्ट सेल किया होगा, कहां गया Bank Nifty 45,810 के आसपास, वहां से कितना पॉइंट दे दिया, सवा सौ पॉइंट। क्या मैं सही बोल रहा हूं या गलत बोल रहा हूं बताइए, आप, आप ही लोग बताइए, राइट। तो पैसा बनाया यहाँ पे लोगों ने, करेक्ट है। तो ऐसा ही होने वाला है। आप सुनो फ्रेश सेलिंग कब होगी। देखो फ्रेश सेलिंग का देखो एक सिंपल उदाहरण है, ये अप ट्रेंड लाइन और ये बॉक्स पैटर्न का सपोर्ट, हर बार ये तोड़, तोड़ नहीं पा रहा है। तो कल के सेशन में 45,900 के नीचे अगर सस्टेन करता है Bank Nifty 10 15 20 minute, we can go short. 45,800, 45,700 and 45,600, ये तीन टारगेट होंगे। करेक्ट ट्रेडर्स, ये है दोस्तों। इस केस में you can do one thing, आप लोग 46,200 का आप लोग पीई ले सकते हैं, राइट। एंड ये आपको लेना है, एक अनुमान दे रहा हूं 260 से 270 के आसपास। देखो प्रीमियम वेराई कर सकते हैं, ऊपर नीचे हो सकते हैं। एसएल लगाइएगा आप लोग 250 का, टारगेट होगा 330, 370 एंड 400। ये दो टारगेट, ये तीन टारगेट हैं। तो जी ये है पूरा analysis सटीक Bank Nifty का। और स्कैल्पिंग लोग देखो इसके बीच में स्कैल्पिंग होगा, ये नो ट्रेडिंग जोन है। देखो मैं बता दूं मैं 46,100 और लगभग लगभग 45,900, भाई ये 200 पॉइंट का बीच में जो रेंज है ये स्कैल्पिंग के लिए है, बाकी नए लोग अवॉइड करें। चलिए जी, तो रेडी हो जाइए, कल एक बड़ा ब्लास्ट आने वाला है, बिल्कुल कमर कस लीजिए क्योंकि आज एक बड़ा मोमेंटम हुआ नहीं है, <laughs> ठीक है। और ध्यान रखो अगर Bank Nifty को नीचे गिरना होगा तो पता कैसे गिरेगा, यहां से देखो लपेट देगा, मैं बता रहा हूं, यहां से देखो ऐसे लपेट देगा, जिस प्रकार से बार बार ये लपेटे जा रहा है, है कि नहीं। और अगर उसको ऊपर भागना होगा तो ऐसे भाग जाएगा, जिससे पिछली बार की तरह मैं आपको दिखा रहा हूं, जैसे यहाँ पे देखो फॉर्म किया था, देखो जैसे यहाँ भी सेम, देखो मैं आपको दिखा रहा हूं, प्रयास कर रहा हूं, जैसे यहाँ पे फॉर्म किया था, ठीक है। हाय गाइस, आपको पता है 98% जो ऑप्शन बायर हैं वो लोग लॉस करते हैं ऑप्शन बाइंग में, ये रिसर्च में पाया गया है। सबसे बड़ी जो मेन दिक्कत है पता है क्या होती है लोगों के अंदर, देखो समझो, 4 दिन कमाएंगे प्रॉफिट, ठीक है, अब पांचवें दिन क्या करेंगे, पा-, पांचवें दिन लॉस कर देंगे सारा प्रॉफिट, ये दिक्कत होती है। सबसे बड़ी बात, आज कमाएंगे दस हजार रुपया और आज के आज ही लॉस लॉस कर देंगे, यानी प्रॉफिट को घर ले जा नहीं पाते हैं वो, राइट। अच्छा, जहां पे वो एंट्री लेते हैं वहीं से वो उनका जो जो ट्रेड है रिवर्स हो जाता है। ये सब दिक्कत I know आप लोगों के साथ भी होती है, प्रॉपर कुछ नहीं कर पाते हैं आप लाइव मार्केट में, आप प्रॉपर कुछ कर ही नहीं पाते, बड़े बड़े लॉसेस को होल्ड कर लेते हैं। इसी चीज को कंसिडर करते हुए मैं आप लोगों के लिए हमारा bank Nifty live trading mentorship batch लेके आया हूं। इसमें क्या होगा, इसमें आप लोग मेरे साथ वन मंथ तक लाइव ट्रेडिंग करने वाले हैं। मैं लाइव मार्केट में आपको अपने पर्सनल ट्रेड्स बताऊंगा कि भाई यहां पे ले लीजिए, एंट्री कर लीजिए, और जहां पे मैं एग्जिट करूंगा वहां पे मैं आपको बताऊंगा एग्जिट कर लीजिए। हर एक ट्रेड के पीछे का मैं आपको लॉजिक बताऊंगा, रीजन बताऊंगा, ताकि आप लोग नेक्स्ट टाइम से वो वैसे प्रकार के सौदे आप खुद फाइंड आउट कर सकें। ठीक है, क्लास का रजिस्ट्रेशन चालू हो चुका है, 28 जुलाई से क्लासेस स्टार्ट हैं डेढ़ बजे दोपहर में, राइट। अच्छा, आपको एक अपनी अचीवमेंट बता दूं, अभी तक हमने 72 क्लासेस की हैं और उसमें केवल हमने सात दिन लॉस किया है, बाकी हमने 65 डेज, मोर देन टू मंथ हमने रेगुलर पैसा बनाया है। आप लोगों को ये मेंटरशिप बैच क्यों ज्वाइन करना चाहिए, अभी आपको देखेगा हमारे स्टूडेंट्स का फीडबैक। हमारे स्टूडेंट्स लिटरली जबरदस्त पैसा बना रहे हैं मेंटरशिप बैच ज्वाइन करके, और अभी पिछले पांच दिन का आपको हमारे ट्रेड्स भी दिखेगा जो हमने मेंटरशिप बैच में ट्रेड्स लिए हैं। प्राइस कितना जाना चाहोगे? प्राइस आपके लॉसेस से भी कम है, प्राइस है five thousand five hundred rupees, but हमने वन थाउजेंड रुपीज का ऑफ दिया, ये पड़ेगा आपको केवल फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में। इतना मैं आपको बता दूं, अगर आप अपना वन मंथ प्रॉपर देते हो ना, आप अपने ऑप्शन ट्रेडिंग के लॉसेस को कवर कर लोगे, ये पक्की बात है, और प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाओगे अगर आप सही से क्लासेस पे ध्यान देते हैं तो। ठीक है। अच्छा, कई लोग सोचते हैं यार फर्स्ट टाइम ज्वाइन करें नहीं करें, मैं बता दूं लोग दो तीन बार ज्वाइन कर रहे हैं और कर चुके हैं, राइट। तो मेन क्या है, और दोस्तों इसमें आपको लोगों को 72 लाइव क्लासेस का रिकॉर्डिंग मिलने वाला है, प्रीमियम वीडियोस मिलने वाली, यानी ढेर सारा आपको लर्निंग मटेरियल भी मिलने वाला है। चलिए मैं आपको मिलता हूं क्लास में। अच्छा, परचेस लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन पिन कर दिया, लिंक पे क्लिक करके अपनी सीट बुक करवाओ। मैं आपको मिलता हूं क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद। चलिए समझते हैं Nifty का व्यू। देखो भाई Nifty क्या है, Nifty भी खड़ा है बिल्कुल मेरे को ब्रेक पे, ठीक है। Nifty को फ्रेश बाय होगा हमारा, Nifty फ्रेश बाय होगा 19,830। देखो रेजिस्टेंस लिया 19,830 के ऊपर फ्रेश बाय, ठीक है। टारगेट होगा 19,880, 19,920, ये हमारे दो टारगेट होंगे। इस केस में 19,750 का आप सी ले लीजिएगा जुलाई मंथ वाली, यानी कल वाली expiry का, करेक्ट है। अच्छा ठीक है, नाइस। बाकी देखो फ्रेश सेलिंग किसके नीचे होगा भाई, फ्रेश सेलिंग होगा हमारा Nifty का, देखो आज के डे लो के नीचे, ये देखो ये बॉक्स पैटर्न दिख रहा है, तो ये हमारा डे लो है 19,750, 19,750 के नीचे फ्रेश सेलिंग होगा 19,700 फर्स्ट टारगेट, 19,600।
सेवेंटी दूसरा टारगेट, ठीक है। Nifty को अवॉइड करना है इस ट्रेडिंग इस, इस रेंज के बिटवीन, बोले तो 19,830, 19,770, ठीक है। लगभग ये 60 पॉइंट का रेंज है, 60 पॉइंट का रेंज में अवॉइड करके चलना है क्योंकि यहाँ प्रीमियम डिके होगा, ठीक है। ट्रेडर्स कल के लिए बस मैं एक चीज रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप थोड़ा संभल के काम करिएगा, प्रीमियम बहुत तेज फ्लक्चुएशन होगा, ठीक है। कल मैं यूट्यूब पर लाइव भी आने वाला हूं लर्न विद पीटीएस पे 10 बजे expiry ट्रेडिंग करेंगे, तो भाई सब लोग आइएगा, आप लोग बता रहा हूं मैं। और bank Nifty live trading mentorship batch की क्लास 28 जुलाई को स्टार्ट होने जा रहा है, जल्द से जल्द अपनी सीट बुक करवाइए, ठीक है। चलिए जी, सटीक जान चुके हैं, समझते हैं अपने स्टॉक्स, गोदरेज प्रॉपर्टी और टाटा स्टील दो स्टॉक हैं। बट इससे पहले मैं आपको लेके जाना चाहूंगा हमारे पीटीएस ऐप और हमारे पब्लिक टेलीग्राम पे। आपको पता है हम हमारे पीटीएस ऐप पे free of cost bank Nifty Nifty के ट्रेड्स देते हैं लर्निंग पर्पस के लिए, और हर एक ट्रेड के पीछे का लॉजिक शेयर करते हैं। आज पता है, आज हमने Bank Nifty में देखो तीन ट्रेड दिए, मैं आपको बता दूं। एक पहले, पहले मैं, पहले मैं देखो लॉस की बात करना चाहूंगा, क्योंकि देखो ट्रेडर हैं भाई हम लोग, देखो लॉस तो होगा, लेकिन हाँ मैं हमेशा ध्यान रखता हूं कि लॉस मेरा 10 15 20 पॉइंट का हो, प्रॉफिट मेरा ज्यादा हो। पैंतालीस नौ सौ का पुट ऑप्शन दिया, 13 पॉइंट देखने को मिले। स्पेशली ट्रॉलर्स थोड़ा देख लेना, ये आप लोग बोलते हो कि भाई तुम लॉस दिखाते नहीं हो, ये लॉस है। उसके बाद मैंने एक आपको पैंतालीस आठ सौ का कॉल ऑप्शन दिया, 45 पॉइंट देखने को मिले, बहुत तगड़ा ये रहा था। उसके बाद मैंने पैंतालीस नौ सौ का कॉल ऑप्शन दिया था, 13 पॉइंट देखने को मिले, ठीक है। देखो आप परसेंटेज वाइज गिना करो, 13 रुपया मत गिनो, परसेंटेज वाइज गिनो, परसेंटेज वाइज बहुत बढ़िया होगा, ठीक है। तो ये हमारे आज के दो, दो ट्रेड थे, बहुत ही शानदार रहा। और मैंने एक स्पॉट मैंने बाय बोला था, पता मैंने बोला था पैंतालीस नौ सौ चालीस के ऊपर रहेगा तो बाय करके चलना है। अब एक बात बताओ, जिसने मेरा स्पॉट लेवल सुन के कॉल ऑप्शन बाय किया होगा, डेफिनेटली उसका पैसा बना कि नहीं बना, बताइए? 100% बना, ठीक है। तो भाई मैं स्पॉट लेवल भी देता हूं, ये देखिए मैंने स्पॉट लेवल बारह बज के सत्रह मिनट पे मैंने दिया था ये, तो प्लीज अब सोचो यहाँ पे कॉल ऑप्शन लिया होगा, दमदार उसका पैसा बना होगा। कल तो दमदार होने वाला है, कल हमारा expiry, expiry है, कल तो Zero Hero ट्रेड दूंगा मैं, जैकपॉट वाले ज्वाइन कर लो टेलीग्राम, 1,61,000 सब्सक्राइबर हैं, और डाउनलोड कर लो पीटीएस ऐप, एंड्रॉइड आईओएस दोनों के लिए है। गोदरेज प्रॉपर्टी को देखो, आप समझो, देखो सिंपल analysis समझो, देखो मैं यहां पे आपको सिखाने का प्रयास कर रहा हूं। अप ट्रेंड लाइन रेंज बना, बूम निकलने वाला है, तो अपन लोग को बाय करना 1675 के ऊपर, या तो बाय ऑन डिप करना भाई लोग, पता कितने के आसपास, मैं आपको गाइड कर दूं थोड़ा सा, या तो 1650 के आसपास बाय करके चलना, ठीक है। टाटा स्टील देखो निकलने वाला, रॉकेट बनने वाला, तो टाटा स्टील को अपन लोग बाय करके चलेंगे नाइन वन ट्वेंटी के ऊपर, ठीक है, दैट्स सो सिंपल। या तो बाय ऑन डिप करके चलेंगे, पता है कहां पे, मैं बता दूं, बाय ऑन डिप करके चलेंगे 117 के आसपास, ठीक है। आज के लिए इतना ही, जान लेते हैं सरप्राइज ऑप्शन ट्रेड। तो मैंने क्या बोला था आप लोगों को, मैंने बोला था यदि Bank Nifty गैप अप खुलता है छियालीस हजार एक सौ अस्सी, छियालीस हजार दो सौ सत्तर के आसपास, वहां पे you can do one thing, 46,000 bank Nifty 46,400 का आप लोग पीई ले सकते हैं, जुलाई मंथ वाली expiry रहेगी expiry, ये कहां लेना सुनिए। अब देखो मेरे को एग्जैक्टली आइडिया नहीं है कित, अब कितना Bank Nifty ऊपर खुलेगा तो प्रीमियम कितना डीके होकर खुलेगा, तो उस टाइम में मान लो गैप अप में जैसे जो बुलिश जो बेयरिश बनेगा, जब बेयरिश का लो टूटेगा उस टाइम पे जो भी इस पुट ऑप्शन का करंट मार्केट प्राइस चल रहा होगा वहां पे खरीद लीजिएगा, बाय कर लीजिएगा, ठीक है। तो भैया ये है पूरा सटीक analysis, आज के लिए इतना ही, ठीक है। बाकी मैं आपको मिलता हूं कल टेलीग्राम और पीटीएस ऐप पर, तब तक के लिए धन्यवाद।